नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है, प्लस एक एडिशनल स्टॉक के बारे में हम लोग और बात करेंगे जिस पे सबसे ज़्यादा कमेंट्स पे एक क्वेरी पूछी गई थी एक स्टॉक के ऊपर जिसका नाम था ग्रैनुअल्स। सो ग्रैनुअल्स के ऊपर भी बात करेंगे एंड अपने कमेंट्स पे आप लिख सकते हैं स्टॉक्स के नाम जिस पे सबसे ज़्यादा लाइक होंगे, उसकी एनालिसिस हम लोग करेंगे कल की वीडियो पे। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टॉक जो लेकर आया हूं मैं आप लोगों के सामने वो है टीसीएस। टीसीएस पे बाय करने की सलाह दी जा रही है। आप लोगों को देख सकते हैं एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के पैटर्न से एक ब्रेकआउट है। ब्रेकआउट देने के बाद रीटेस्ट करा एंड दोबारा एक ब्रेकआउट दिया है, ग्रीन कैंडल के साथ दिया है। सो यस, यहाँ पर हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। प्लस अगर आपको मैं दिखाना चाहूँ तो एक कप एंड हैंडल का फॉर्मेशन भी है, ये देख सकते हैं, ये कप है एंड ये इसका हैंडल है और इसका ब्रेकआउट दिया है। सो यस, दिसंबर की एक्सपायरी इसकी बहुत अच्छी हो सकती है, बाय कर सकते हैं आप। 2875 के ऊपर अगर जाता है तो आप लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। Next stock is NIIT limited. NIIT limited की बात करते हैं, ये हमारा नेक्स्ट स्टॉक है एंड इस स्टॉक पे आप देख सकते हैं कि एक शार्प अपमूव आई। शार्प अपमूव आने के बाद हम लोगों ने देखा था ये पॉज लिया, एग्जैक्ट इसी लेवल से रिवर्सल कर रहा है क्योंकि ये लॉन्ग टर्म पे अगर हम लोग देखें तो ये एक सपोर्ट का काम कर रहा है अब इसके लिए, जो पहले इसके लिए रेजिस्टेंस का काम करता था। मैं अगर एक ऊपर से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूं तो आप देख सकते हैं कि एक पेनेंट टाइप ऑफ पैटर्न इसके अंदर बन रहा है। और अगर कल ये इस लेवल के ऊपर अगर ये निकलता है, आज क्लोजिंग इसी लेवल पे हुई है, कल अगर इस लेवल के ऊपर निकलता है तो इस पे हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं बिकॉज इसका ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव है। जिसका ट्रेंड बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है उसे डिप में हम लोग एक्यूमुलेट कर सकते हैं। ओके, सो ये स्टॉक को कल हम लोग बाय करके चल सकते हैं। अगर ये one seven, one eighty four point five के ऊपर जाता है तो डेफिनेटली इसमें हमारा बाय इनिशिएट हो सकता है। Our next stock is HCL Tech. HCL Tech ने आज 52 वीक हाई बनाया है एंड इस पे भी एक सिमिलर टाइप ऑफ सिचुएशन है जो हम लोगों ने देखी थी। ये देखिएगा, एक कप एंड ये इसका एक हैंडल था, इसका हम लोगों ने ब्रेकआउट देखा है एंड 52 वीक्स का भी ब्रेकआउट देखा है। एंड you know कि जब भी 52 वीक्स का ब्रेकआउट होता है या लाइफ टाइम हाई का होता है, मैं उस पर सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाता हूँ। सो यस, हम लोग इस पर एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। डेफिनेटली 915 के ऊपर हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। ओके, और नेक्स्ट स्टॉक इज एम्फेसिस। और ये स्टॉक मैं आप लोगों को बहुत बार बता चुका हूँ, मैंने अपने Telegram Channel पे भी आप लोगों को डाला था एंड मैं आप लोगों को इस लेवल से बता रहा हूँ विच इज 1340 से and right now it trading at 1430। ठीक है, सो ये एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा था, इस रेंज का कल ये ब्रेकआउट दे सकता है, एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे जाके इसने क्लोजिंग करी है। सो अगर ये 1425 के ऊपर अगर कल निकलता है तो डेफिनेटली इस पर हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। प्रोबेबल चांस आर की एक बहुत अच्छी मूवमेंट भी ये दे सकता है। तो स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रखिएगा, डिप में एक्यूमुलेट करना भी स्टार्ट कर सकते हैं। और लास्ट स्टॉक इज टेक महिंद्रा, टेक महिंद्रा आप लोगों को कल बाय करने के लिए दिया गया था, जब उसके शॉर्ट करने के लिए दिया गया था कि जब इस लेवल के नीचे जाता, इस लेवल के नीचे, बट उसके नीचे नहीं गया एंड हम लोगों ने देखा कि उस पर एक बाइंग ऑलरेडी आ गई थी, तो हम लोगों ने ट्रेड इनिशिएट नहीं करा। बट जिस तरीके से ये रिकवर करा है, यहाँ पर एक trend reversal, sorry trend reversal नहीं, ट्रेंड कंटिन्यूएशन हो सकता है। देखिएगा एक अप मूव एंड उसने एक पॉज लिया एंड इस पॉज से इसने एक ब्रेकआउट दिया है, एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे खड़ा है। सो अगर ये ब्रेकआउट देता तो शायद ये भी 52 वीक हाई बन सकता है और चांसेस है कि ये कल के कल ब्रेकआउट दे दे तो डेफिनेटली इस पे भी हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। लेवल्स आप लोगों को बता दिए गए हैं, ठीक है। सो निफ्टी बैंक निफ्टी की बात कर ली जाए, देखते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी किस लेवल से रिवर्स करा था। 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम ओपन कर लेते हैं। यस, सो आप देख सकते हैं, मैं इसको हटा देता हूँ। सो आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा ब्लू कलर का आप जोन देख रहे हैं, इस ब्लू कलर के जोन को हम लोग कहते हैं demand zone. So it's demand zone पे हम लोगों ने देखा एक बाइंग आई और उस बाइंग आने के बाद उस पर एक अच्छी खासी अप मूव आ गई है। देखिए एक शार्प फॉल आई थी, शार्प फॉल के बाद हमें पता था कि एक बार तो बाइंग आनी ही आनी है, तो यहाँ पर हम लोगों ने बाइंग कर ली है, कोई बात नहीं। बट मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा, अगर 15 मिनट्स 30 मिनट्स जो भी आप टाइम फ्रेम यूज करते हैं उस पर अगर आपको पॉसिबल रिवर्सल्स दिखते हैं, so definitely you can go for a short, ठीक है। मार्केट अच्छी खासी गिरी है, आई एम सेइंग मार्केट बहुत अच्छी खासी गिरी है, 3% गिरी है, बट अभी इस पे कूल ऑफ नहीं होगी, थोड़ा सा रिकवर करके वो दोबारा नीचे गिरेगी, तो वहां पर हम लोग एक बार शॉर्ट इनिशिएट कर सकते हैं। बट जब भी नीचे गिरेगी हम लोग बाय के लिए मौके ढूंढेंगे अच्छे स्टॉक्स पे। सो कल से मैं क्या करूंगा, कल से मैं आप लोगों को हर दिन तो एक स्टॉक प्रोवाइड करवाऊंगा जिस पे आप एक्यूमुलेशन स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो दिसंबर के एंड तक आप लोगों के पास अच्छे स्टॉक्स हो जाएंगे, आप उस पर स्टॉक्स को एक्यूमुलेट करके डेफिनेटली उसे 1 से 2 महीने तक रख सकते हैं। ओके, सो निफ्टी पे कोई ट्रेड नहीं है, बाय के लिए मैं नहीं सजेस्ट करूंगा, ठीक है। बाय के लिए क्यों नहीं सजेस्ट करा जाएगा, देखिए ये स्ट्रॉन्ग कैंडल है, हो सकता है कि एग्जैक्ट इसी लेवल पे ये रिवर्सल ले ले। मतलब अगर आप लोग बाय भी इनिशिएट करना चाहते हैं, इतना स्टॉप लॉस लगाइए, मतलब चाल-, तीस चालीस रुपए का स्टॉप लॉस लगाइए एंड आपके पास 100 रुपए का टारगेट है, ठीक है। थर्टी फोर्टी रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगा के अगर आप हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट लेना चाहते हैं करंट लेवल्स पे तो आप ले सकते हैं, बट यहां से आप लोगों को पोजीशन एग्जिट कर लेनी है। ओके, ये बहुत बड़ी कैंडल है, कहीं से भी रिवर्स कर सकती है, तो इसको बहुत अच्छे से ब्रेक नहीं कर पाएगी। अगर ये इस लेवल के नीचे आती है, अगर ये 13,400 ब्रेक करती है तो definitely we can go for a short as well. Okay, similar goes with Bank Nifty. Bank Nifty I will show you.
बैंक निफ्टी आप लोगों को दिखा दिया जाता है। या सो बैंक निफ्टी पे भी आप देख सकते हैं एग्जैक्ट अपने लेवल से ये अपमूव दिखाया है, इन्हीं लेवल से अपमूव दिखाया है। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस आ सकता है क्योंकि प्रीवियसली भी यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है एंड अपने इसी रेजिस्टेंस पे खड़ा हुआ है। अगर ये इसको कल ब्रेक करता है तो डेफिनेटली हम लोग बाय कर सकते हैं for a target of this, और अगर इस लाइन को ब्रेक करके ये नीचे जाता है तो हमारे लिए ये दो टारगेट्स खुले हुए हैं। ओके, हम अपने लास्ट स्टॉक की बात कर ले विच इज ग्रैनुअल्स इंडिया, और उस पर एनालिसिस चेक कर लेंगे। एंड गाइज मैंने आप लोगों को अपनी प्रीवियस वीडियो पे बताया था कि मैंने इस तरीके से उन लोगों को INSTAGRAM पे मैसेज डाले थे कि हम लोग एक मार्केट पे लाइव सेशन कर सकते हैं, लाइव इंटरेक्शन कर सकते हैं, जो भी मैंने आप लोगों को यूट्यूबर्स के बारे में बताया था। प्रॉबेबली उन लोगों ने सीन तो कर लिया बट उन लोगों के पास से कोई रिप्लाई नहीं आया। कोई बात नहीं अगर वो लोग रिप्लाई नहीं कर रहे हैं, but definitely we have a community as well. ठीक है, आप लोग की हमारे साथ कम्युनिटी है ऑलवेज, बट आप लोग देखिए if you are guys interested आप डेफिनेटली उन लोगों को भी पिच कर सकते हैं कि आप ऐसे ऐसे एक वीडियोस बनाइए, आप साथ में जुड़िए एंड वर्क करिए। ठीक है, मैंने दो लोगों को ही मेल भेजा था INSTAGRAM पे, which is Subhashish और power of stock and Anish which is blooming bulls. ठीक है, सो उन लोगों ने देख तो लिया है बट अभी तक उनकी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। डेफिनेटली आप भी उन्हें पुश कर सकते हैं, आपकी तो पावर बहुत ज़्यादा है। ठीक है, सो आप लोग पुश करिए और बात करिए कि अगर हमारे साथ जुड़े, हम लोग एक मार्केट पे आए, आप लोगों को और अच्छे से समझाएं, तो वो एक इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा अच्छी रहेगी, एक कम्युनिटी जो बढ़ेगी वो बहुत ज़्यादा अच्छी रहेगी। ग्रैनुल्स इंडिया की बात कर लेते हैं। ग्रैनुल्स इंडिया बहुत बढ़िया स्टॉक कर रहा है। अगर मैं आप लोगों को इसका मंथली चार्ट्स दिखाता हूँ, मंथली चार्ट्स पे अगर आप देखें किस तरीके से ये सौ रुपये से, प्रॉबेबली सौ रुपये भी से नहीं, अस्सी रुपये से ये स्टॉक चार सौ रुपये तक जा चुका है। ठीक है, अस्सी रुपये से ये चार सौ रुपये तक स्टॉक जा चुका है। ठीक है, ऑलमोस्ट फाइव हंड्रेड परसेंट तक का रिटर्न दे चुका है। सो अब हमें क्या करना है इस पर्टिकुलर स्टॉक पे, देखिए अब उसी लेवल से एक शार्प फॉल भी हमें देखने को मिली है। कोई बात नहीं, इस पूरी फॉल का इसने थर्टी एट परसेंट तक फॉल करा, उसके बाद रिकवर कर गया। मार्केट इस पर्टिकुलर स्टॉक का ट्रेंड बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। अगर मैं आप लोगों को डेली चार्ट्स पे भी दिखाता हूँ, ठीक है, डेली चार्ट्स पे अगर आप देखेंगे, देखिए stock is making higher highs and higher lows. ठीक है, कहीं पर भी इसने अपने लो को ब्रेक नहीं करा और हाई को ब्रेक करते हुए ऊपर जा रहा है। अब यहां पर इसने जो ट्रेंड को चेंज करा है वो इधर करा है, जिसपे इसने प्रोबेबल अपने लो को ब्रेक कर दिया, एक कैंडल के साथ ब्रेक करा है। कोई बात नहीं, हम लोगों ने आपको बताया था जब एक ट्रेंड रिवर्सल आना होता है एक जिगजैग फॉर्मेशन हमें देखने को मिलती है। ठीक है, एक जिगजैग फॉर्मेशन हमें देखने को मिलती है, उसके बाद हम लोग कंफर्मेशन लेते हैं ट्रेंड रिवर्सल का। अगर ये इसके ऊपर चले जाता है, which level is this, four three seventy seven के ऊपर अगर ये बंद हो जाता है तो डेफिनेटली हम यहाँ पर एक फ्रेश बाय भी इनिशिएट कर सकते हैं। सेल की सलाह नहीं दूंगी, अगर डिप में मिलता है तो इसे एक्यूमुलेट आप कर सकते हैं। स्टॉक बढ़िया है, डिप में एक्यूमुलेट करिएगा।
ठीक है, कमेंट्स पे आप बता सकते हैं। एंड गाइज एक और बात, जिन लोगों ने भी हमारे जनवरी के कोर्स पे इंटरेस्ट दिखाया है, जिन लोगों ने ऑलरेडी फॉर्म फिल कर दिए हैं, कल से उन लोगों को डिटेल्स प्रोवाइड हो जाएंगी व्हाट्सएप एंड ईमेल के थ्रू। सो आप लोग अपना चेक कर सकते हैं। और जो लोग अभी भी इंटरेस्टेड हैं, नीचे नंबर है, आप उस पर व्हाट्सएप करके अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं। ओके, बाय बाय गाइस, कल मिलते हैं अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।